Hello everyone, very warm and very cheerful welcome to all of you. Myself Yashasvi Vyas from Resonance Pre-Medical Department. तो आप सभी का आज के लेक्चर में मैं यशस्वी व्यास बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं बच्चों, इससे पहले कि हमारे फोर्थ लेक्चर कंप्लीट हो चुके हैं इस चैप्टर के। आप हमारा क्लास इलेवेंथ का चैप्टर नंबर फोर animalkingdom, जंतु जगत जिसको हम बोलते हैं, वो हमारा अभी चैप्टर ऑन गोइंग है। फाइन। तो अभी तक हमारे चार लेक्चर्स कंप्लीट हो चुके हैं जिनमें हमने पॉरीफेरा बेसिक्स को कवर करते हुए पॉरीफेरा से लेकर Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca and Echinodermata, इतना हमने कवर कर लिया है। इकाइनोडर्मेटा के बाद में आज हम hemichordata, Chordata हमारा रिमेनिंग पार्ट रह जाएगा जो कि आज हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो आज के लेक्चर में बेसिकली हम क्या कंप्लीट करेंगे, हमारा hemichordata and Chordata. And Chordata को आप जानते हैं, Chordata थोड़ा सा लेंदी है ये फाइलम, तो इसको हम टू पार्ट्स में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो Chordata आज हम पढ़ने वाले हैं बेसिकली Pisces तक, राइट, जिस Pisces के अंदर जिसमें कि मछलियाँ आती है, राइट। तो मछलियों तक आज हम कंप्लीट कर लेंगे। hemichordata हम कंप्लीट करेंगे, उसके बाद में हम Chordata पे स्विच करेंगे, जिसमें आप आपको बताएंगे Chordata के अंदर कितनी क्लासेस होती है, कितने वर्ग होते हैं, कौन-कौन से उपसंघ होते हैं आगे, यानी कि सबफाइलम होते हैं। तो आगे हम बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से इस चैप्टर को आगे कंप्लीट करने वाले हैं। इसके बाद में एक लेक्चर और रह जाएगा जिसमें कि आपका ये चैप्टर ओवरऑल कंप्लीट हो जाएगा। समझ में आ रही है आपको बात? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर, that, that is जिसमें कि hemichordata to Chordata up to Pisces तक आज हम पढ़ने वाले हैं। ये दिख रहे हैं आपको, ये कॉर्डेट्स में आते हैं एंड ये हेमिकॉर्डेट्स में आते हैं। ये क्या होते हैं ये तो आपको ध्यान नाम से ही, चित्र से ही समझ में आ रही होंगी। ये बर्ड्स है, है ना, ये Chordata में आती हैं। बट ये Chordata की भी किस फाइल, किस क्लास के अंदर आती है वो हम आगे पढ़ते हुए चलेंगे। बट आज हम एव्स को, इसमें एव्स में आती है, बट ये आपको मैं आगे बताऊंगी, तो आज इसके बारे में हम नहीं पढ़ेंगे। बेसिकली आज हम hemichordata एंड Chordata की Pisces तक पढ़ने वाले हैं। तो चलिए हम प्रोसीड करते हैं आज के लेक्चर की तरफ। फाइन, तो स्टार्ट करते हैं हम पहले hemichordata से। hemichordata को, hemichordata में आपको डायग्राम नजर आ रहे होंगे, तो ये कुछ hemichordata के मेंबर्स या फिर सदस्य हैं जिनके डायग्राम्स हमने दिए हुए हैं यहाँ पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले hemichordata, संगठन का स्तर, सेम वही प्रोसीजर हम अपनाएंगे जैसे कि हम डे वन से पढ़ते जा रहे हैं। तो संगठन का स्तर, इसमें सबसे पहले क्या होता है, अंग तंत्र स्तर का संगठन इनके अंदर पाया जाता है, ठीक है। कौन सा पाया जाता है, अंग तंत्र प्रकार का संगठन स्तर।
अंग तंत्र स्तर का संगठन। सममिति कैसी होती है इनके अंदर? द्विपार्श्व सममिति यानी कि बाइलेटरल सिमेट्री इनके अंदर पाई जाती है। जनन स्तर इसमें होता है त्रिकोरकीय जंतु यानी कि ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म ये होते हैं। अब सारे ट्रिप्लोब्लास्टिक और बायलेटरल सिमेट्री वाले हैं। नेक्स्ट गुहा है, तो गुहा इनमें कैसी पाई जाती है? प्रगुहीय, यानी कि कैसे होते हैं ये? सिलोमेट प्राणी होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसकी आवास की, तो प्राणी कृमि के समान तथा समुद्री जीव होते हैं। कृमि के समान मीनिंग क्या होता है? वर्म लाइक, राइट। कैसे होते हैं ये? वर्म लाइक, यहाँ पे लिख दे रही हूं मैं वर्म लाइक। वर्म लाइक इनकी बॉडी होती है, समुद्री जीव होते हैं, समुद्र में रहने वाले होते हैं। ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है ये बेलेनोग्लॉसस का डायग्राम है। ये जो अभी मैंने आपको बताया था जस्ट यहाँ पर, ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है ये रियल इमेज है, फाइन, इसका रियल फोटो है, ये दिखता कैसा है। और ये जो आपको इमेज दिया हुआ है ये एनसीईआरटी से लिया हुआ है। एनसीईआरटी में सेम ऐसा डायग्राम गिवन है, बट अगर मैं एक्चुअल में बात करूं तो एक्चुअल में, एक्चुअल में इस तरीके से नजर आता है। देखिए इस तरीके से एक्चुअल में ये नजर आता है। देखते हैं आगे, पाचन तंत्र। तो पाचन तंत्र इनमें कैसा होता है? उपस्थित होता है, प्रेजेंट होता है, यस, पाचन तंत्र इनके अंदर पाया जाता है। श्वसन तंत्र, जो रेस्पिरेशन होता है इनमें कैसा होता है वो रेस्पिरेशन इनके अंदर क्लोम के द्वारा, फाइन, रेस्पिरेशन होता है इनके अंदर क्लोम द्वारा, क्लोम के द्वारा इनमें रेस्पिरेशन होता है। गिल्स भी आप इंग्लिश में इसको बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं? गिल्स। नेक्स्ट उत्सर्जन, एक्सक्रीशन। तो एक्सक्रीशन इनमें किसके थ्रू होता है? इनके अंदर शुंड ग्रंथि, प्रोबोसिस ग्लैंड होती है। प्रोबोसिस आगे वाला पार्ट, ये देखिए, ये जो नजर आ रहा है आपको शुंड, ये इनकी जो बॉडी होती है मेनली तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होती है, शुंड, कॉलर एंड वक्ष। तो और शुंड को क्या बोला जाता है? प्रोबोसिस। क्या बोला जाता है इसको? प्रोबोसिस। शुंड को प्रोबोसिस, कॉलर को कॉलर और वक्ष को बोला जाता है थोरेक्स। फाइन, रक्ष, वक्ष को क्या बोला जाता है? थोरेक्स। तो इनकी बॉडी तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होती है। तो उत्सर्जन मेनली किसके द्वारा होता है इनमें? उत्सर्जन मेनली होता है शुंड ग्रंथि यानी कि प्रोबोसिस ग्लैंड के द्वारा। बात समझ में आ गई? उफो।
नेक्स्ट, परिसंचरण तंत्र। तो परिसंचरण तंत्र कैसा होता है इनमें? खुला। बच्चों कैसा होता है इनमें परिसंचरण तंत्र? इनमें होता है ओपन टाइप। कैसा होता है? Open type of circulatory system are found. कैसा होता है? खुला प्रकार का। बच्चों मैं आपको बता देती हूँ, जो आपकी इलेवेंथ की एनसीईआरटी है हिंदी मीडियम की, वहां पर यहाँ पर जो है बुक्स में बंद प्रकार का दे रखा है, जो कि गलत है। मेनली जो हेमिकॉर्डेट्स होते हैं, हेमिकॉर्डेट्स में ओपन टाइप का खुले प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। इंग्लिश की एनसीईआरटी में सही है, बट हिंदी की एनसीईआरटी में इसमें मिस्टेक दे रखी है, तो you have to correct this in correction, right, fine. तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं, खुला प्रकार का इनमें परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, तो आप इस चीज को करेक्ट कर लीजिएगा, ये जो इनकरेक्ट चीज दी हुई है। नेक्स्ट देखिए प्रजनन, तो नर तथा मादा इनमें कैसे होते हैं? नर तथा मादा इनके अंदर अलग-अलग होते हैं। निषेचन कैसा होता है इनके अंदर? निषेचन होता है इनके अंदर बाह्य, यानी कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन इनके अंदर प्रेजेंट होता है। परिवर्धन किसके द्वारा होता है? परिवर्धन लार्वा के द्वारा, और यहाँ पर इंपॉर्टेंट दिया हुआ है परिवर्धन इनमें पाया जाता है किसके थ्रू? टॉर्नेरिया लार्वा के द्वारा, ये आपको याद रखना है। तो इनमें परिवर्धन किसके द्वारा होता है? टॉर्नेरिया लार्वा के द्वारा, ये याद रखना है आपको। नेक्स्ट बात करते हैं अब हम विशिष्ट लक्षण। तो इनका शरीर जो होता है मेनली कैसा होता है? बेलनाकार, यानी कि इनकी बॉडी जो होती है सिलेंड्रिकल बॉडी इनकी होती है। नेक्स्ट देखिए इसमें बेलनाकार इनका शरीर होता है तथा शुंड, यानी कि आगे वाला जो पार्ट मैंने आपको बताया था प्रोबोसिस, कोलार तथा लंबे वक्ष, वक्ष को यहाँ पर जो है, वक्ष को जो है यहाँ पर बोला जाएगा थोरेक्स नहीं बोलेंगे इसको, यहाँ पर बोला जाएगा ट्रंक। फाइन, यहाँ पे इसको बोलेंगे हम ट्रंक। इसको मैं रेज कर रही हूँ, यहाँ पे इसको बोला जाता है trunk, T R U N K, T R U N K, trunk. तो यहाँ पे इनकी जो बॉडी होती है तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होती है। कौन कौन सी? फर्स्ट मैंने आपको बताया, फर्स्ट मैंने आपको बताया है प्रोबोसिस यानी कि शुंड, शुंड, कोलार एंड फाइनली वक्ष यानी कि ट्रंक। तो इनकी बॉडी किसमें विभाजित होती है? तीन पार्ट्स में विभाजित होती है, बेलनाकार होती है, शुंड, कोलार एंड वक्ष। भूलेंगे तो नहीं, बात समझ में आ गई। नेक्स्ट बात करते हैं हम hemichordata के कॉलर क्षेत्र में अल्प विकसित संरचना होती है जिसे स्टोमेटोकॉर्ड कहते हैं। Very important, mark that point, important है ये, पूछा जाता है कि स्टोमेटोकॉर्ड क्या होती है, या फिर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि क्या इनमें पृष्ठरज्जु प्रेजेंट होती है या नहीं होती है। पृष्ठरज्जु को इंग्लिश में बोला जाता है नोटोकॉर्ड। क्या बोलते हैं पृष्ठरज्जु को? नोटोकॉर्ड। तो hemichordata का जो कॉलर क्षेत्र मैंने आपको बताया, दिस वन कॉलर क्षेत्र, ये जो मैंने आपको बीच वाला कॉलर क्षेत्र बताया, इसके अंदर क्या होती है? इसके अंदर अल्प विकसित एक संरचना होती है जो कि किसके समान दिखती है? वो दिखती है पृष्ठरज्जु के समान, यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम इंग्लिश में नोटोकॉर्ड बोलते हैं। मैं अभी आपको आगे बताऊंगी पृष्ठरज्जु को क्या बोला जाता है, नोटोकॉर्ड। तो नोटोकॉर्ड के समान दिखती है, या फिर इसको मैं ऐसे लिख देती हूँ यहाँ पर, सिमिलर लाइक, सिमिलर लाइक नोटोकॉर्ड। बात समझ में आ गई होगी आपको, स्टोमेटोकॉर्ड। तो कॉलर क्षेत्र में एक अल्प विकसित नोटोकॉर्ड के जैसे समान संरचना होती है, नोटोकॉर्ड नहीं होती, उसके समान होती है, तो उसको क्या बोला जाता है? स्टोमेटोकॉर्ड बोला जाता है। नेक्स्ट, इन्हें hemichordata पहले कशेरुकी संघ में एक उपसंघ के रूप में इन्हें रखा गया था, यानी कि इनको पहले किसमें रखा गया था? कशेरुकी संघ में, वर्टिब्रेटा संघ में रखा गया था। लेकिन अब इन्हें अरज्जुकी, अरज्जुकी का मीनिंग क्या होता है? नॉन कॉर्डेट्स। अब इनको किसमें रखा गया है? नॉन कॉर्डेट्स में रखा गया है, इसलिए एक अलग संघ के रूप में जाने जाते हैं। इसीलिए hemichordata को अलग रखा गया है और Chordata को अलग रखा गया है, यानी कि इनको किसमें रख दिया है? अब अकशेरु, सॉरी, अरज्जुकी में अलग रख दिया गया। नेक्स्ट देखते हैं हम उदाहरण की बात करते हैं, तो hemichordata में दो उदाहरण आते हैं, कौन-कौन से इनके अंदर आते हैं? एक तो बेलेनोग्लॉसस और सेकोग्लॉसस। बेलेनोग्लॉसस का डायग्राम आपको हम दिखा ही चुके हैं यहाँ पर, ये बेलेनोग्लॉसस है, रियल वाली इमेज हम आपको दिखा चुके हैं। नेक्स्ट देखिए इसमें नेक्स्ट बात करते हैं हम Chordata, जो कि एक बहुत बड़ा फाइलम है, राइट। हमने अभी तक जो भी फाइलम्स पढ़े थे बच्चों, पोरीफेरा से लेकर hemichordata तक छोटे-छोटे से फाइलम्स थे, बट जो Chordata होता है यानी कि रज्जु की एक बहुत बड़ा अपने आप में एक फाइलम है जिसमें कई सारी क्लासेस है। सब क्ला-, फा-, सबसे पहले तो इसमें इस फाइलम का संघ को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, अब तक तो याद हो गया होगा सभी को, क्या बोलते हैं संघ को इंग्लिश में? फाइलम, राइट। क्या बोला जाता है संघ को इंग्लिश में? फाइलम। तो ये कौन सा फाइलम है? ये है Chordata. इंग्लिश में Chordata, हिंदी में क्या बोला जाता है इसको? रज्जु की, और इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम? Chordata. बहुत अच्छी इमेज लगाई है मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए। ये किसकी है? ये कॉर्डेट्स ही है। ये आपको बताएंगे हम आगे कि कॉर्डेट्स में कौन-कौन से एनिमल्स, कौन-कौन से प्राणी आते हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम। देखिए इसके अंदर देखिए संघ, Chordata के अंदर संगठन का स्तर कैसा होता है इनमें? इनमें होता है अंग तंत्र स्तर का संगठन। समिति कौन सी होती है इनमें? द्विपार्श्व सममिति। जनन स्तर ट्रिप्लोब्लास्टिक, यानी कि तीन जर्म लेयर इनके अंदर प्रेजेंट होती है। गुहा कौन सी होगी इनमें? प्रगुह्य, यानी कि सिलोमेट। स्वभाव एंड अभाव, सॉरी आवास कैसा होता है इनमें? स्थलीय अथवा जलीय। लवणीय भी हो सकते हैं, अलवणीय भी हो सकते हैं। लवणीय का मीनिंग क्या होता है? ऐसा पानी जो कि खारा है, जिसमें कि सॉल्ट प्रेजेंट है। इंग्लिश में क्या बोलेंगे आप उसको? मेराइन वाटर। क्या बोलेंगे इंग्लिश में? Marine water. बट व्हेन जब मैं बात करूंगी अलवण जन, जल की, तो अलवण जल कैसा होता है? अलवण जल वो जल है, वो वाटर है जो कि फ्रेश वाटर है, जिसमें किसी प्रकार का कोई सॉल्ट, किसी प्रकार का कोई लवण प्रेजेंट नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसकी पाचन पथ। तो पाचन पथ कैसा होता है इनमें? कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम इनके अंदर देखा जाता है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम इनमें प्रेजेंट होगा। परिसंचरण तंत्र मीनिंग सर्कुलेटरी सिस्टम, इनमें गुदा पश्च पुच्छ होती है तथा बंद परिसंचरण तंत्र इनमें पाया जाता है। ये गुदा पश्च पुच्छ मैं आपको अभी आगे बता दूंगी, राइट। नेक्स्ट देखिए इसमें नेक्स्ट की बात करते हैं अब हम इसमें श्वसन तंत्र। तो श्वसन तंत्र कैसा होता है इनमें? श्वसन, श्वसन तंत्र इसमें उपस्थित होता है। वेट ए सेकेंड, फाइन। तो इनमें श्वसन तंत्र इनमें उपस्थित होता है। नेक्स्ट बात करते हैं अब हम विशिष्ट लक्षण, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है इनके विशिष्ट लक्षण। कौन कौन से होते हैं ये, जो कि इनमें ही प्रेजेंट होते हैं और किसी में प्रेजेंट नहीं होते। अभी तक हमने बताया था विशिष्ट लक्षण इस टाइप की नोटोकॉर्ड, नर्व कॉर्ड के किसी में प्रेजेंट थे? नहीं। ये किसमें प्रेजेंट होते हैं? ये प्रेजेंट होते हैं ओनली Chordata में, मींस रज्जुकी में ये प्रेजेंट होते हैं। First we are talking about the first important feature of the chordate. कौन सा है? कशेरुकी संघ के प्राणियों में तीन मूलभूत लक्षण होते हैं। कौन से होते हैं वो तीन मूलभूत लक्षण? सबसे पहले पृष्ठ रज्जु मीनिंग नोटोकॉर्ड इनके अंदर प्रेजेंट होती है। क्या होती है नोटोकॉर्ड? देखिए आप, ये जो आपको ये दिख रही है ये वाली, दिस इज नोटोकॉर्ड। ये जो आपको पूरी नजर आ रही है this one, this is notochord. ये क्या होती है? ये है नोटोकॉर्ड, जो कि किनमें पाई जाती है? जो कि केवल कशेरुकियों में पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट होती है इनमें पृष्ठ खोखली तंत्रिका रज्जु यानी कि डॉर्सल ट्यूब्यूलर नर्व कॉर्ड। तो सबसे पहला क्या हो गया? सबसे पहला हो गया पृष्ठ रज्जु, नोटोकॉर्ड इनमें प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट पृष्ठ खोखली तंत्रिका रज्जु, डॉर्सल ट्यूब्यूलर नर्व कॉर्ड इनके अंदर पाई जाती है। ये देखिए यहाँ पे नजर आ रहा है, ये रही डॉर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड, ये दिख रही है आपको, पृष्ठ खोखली तंत्रिका रज्जु। ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, इसमें आपको नजर आ रही है, यही है जो ये नोटोकॉर्ड। तो ये हो गई ये पतली वाली, ये कौन सी है? नोटोकॉर्ड। ये जो आपको नजर आ, आ रही है ये है नोटोकॉर्ड, दिस इज नोटोकॉर्ड। ये जो ऊपर नोटोकॉर्ड के जिस ऊपर साइड पे जो प्रेजेंट है, अपर साइड पे जो प्रेजेंट है, उसको बोला जाता है, उसको बोला जाता है notochord, sorry nerve cord. Fine. ऊपर क्या प्रेजेंट होती है? ऊपर की साइड में प्रेजेंट होती है nerve cord. Which one? Nerve cord इनके अंदर पाई जाती है। मैं आपको क्लियरली इसको हटा देती हूँ ताकि आप देख सकें ठीक से। तो ये तो हो गई नोटोकॉर्ड नीचे वाली, जिसको क्या बोला हमने? पृष्ठ रज्जु। क्या बोला जिसको हमने? पृष्ठ रज्जु। यहाँ पे लिख दे रहे हैं हम पृष्ठ रज्जु। नेक्स्ट देखिए डोर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड, क्या बोलते हैं जिसको हम? पृष्ठ खोखली तंत्रिका रज्जु, नर्व कॉर्ड, तंत्रिका रज्जु। फाइन, ये जो ऊपर वाली है ये कौन सी है? Dorsal hollow nerve cord. Next देखिए युग्मित ग्रसनी, युग्मित ग्रसनिया क्लोम छिद्र, तो किसमें पाए जाते हैं ये भी? ये भी पाए जाते हैं फेरिंजियल गिल स्लिट्स, क्लोम छिद्र। ये देखिए क्लोम छिद्र, तो ये क्लोम छिद्र किसमें दिख रहा है आपको? ये जो दिख रहा है आपको ये क्लोम छिद्र, गिल स्लिट्स, ये प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर? ये प्रेजेंट होते ओनली एंड ओनली Chordata के अंदर। तो ये तीन बेसिकली डिफ्रेंशिएटेड फीचर्स हैं जो कि केवल पाए जाते हैं किसमें? जो कि प्रेजेंट होते हैं केवल Chordata के अंदर। इसी को ही बोलते हैं बच्चों पोस्ट एनाल पार्ट, इसी को बोला जाता है post anal part, post anal part. मैंने अभी जस्ट आपको यहाँ पे बताया था ना, ये गुदा पश्च पुच्छ, ये क्या होता है? यही होता है पोस्ट एनाल पार्ट, जो कि पीछे वाले एरिया में प्रेजेंट, पीछे वाले पार्ट में प्रेजेंट होता है। ये होता है मेरु रज्जु, मेरु रज्जु या फिर इसी को आप बोल सकते हैं नर्व कॉर्ड, क्योंकि यही नर्व कॉर्ड आगे जाके मेरु रज्जु का फॉर्मेशन कर लेती है। यही है नर्व कॉर्ड। फाइन, तो ये तो हो गई मेरु रज-, मेरुदंड यानी कि नर्व कॉर्ड। ये नर्व कॉर्ड ही आगे जाके क्या बनाती है? मेरु रज्जु का निर्माण करती है। ये आपको यहाँ पर नजर आ रही होगी, this is dorsal hollow nerve cord, तंत्रिका रज्जु। ये हो गई पृष्ठ रज्जु यानी कि नोटोकॉर्ड, दिस इज नोटोकॉर्ड पृष्ठ रज्जु। नेक्स्ट होते हैं क्लोम छिद्र, ये रहे फेल-, फेरिंजियल गिल स्लिट्स, ये नजर आ रहे हैं आपको ये वाले, ये देखिए यहाँ पर प्रेजेंट है। ये आगे माउथ हो ही गया, दिस इज माउथ। ये आगे वाला पार्ट क्या है? माउथ। फाइन, लास्ट में गुदा पश्च पुच्छ यानी कि मस्क्यूलर पोस्ट एनाल टेल, यही है क्या? यही है गुदा पश्च पुच्छ, पोस्ट एनाल टेल। अगर मैं बात करूं इसकी तो ये, ये रहा। समझ में आ गई होगी बात। तो इंग्लिश में और हिंदी में एनसीईआरटी का डायग्राम एंड दूसरा डायग्राम की भी आपको यहाँ पे रिप्रेजेंट हमने कर दिया है ताकि आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ पाएँ। तो आई होप आपको इतना क्लियर हो गया होगा। तो हम आगे की तरफ बात चलते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है डिफरेंस दिए हुए हैं, ये एनसीईआरटी से दिया हुआ है, सोर्स ऑफ एनसीईआरटी।
ठीक है, किससे दी, किससे दिया हुआ है ये? एनसीईआरटी से दिया हुआ है। ठीक है, एनसीईआरटी का है ये, एनसीईआरटी से ये दिया हुआ है। तो यहाँ पर Chordata वर्सेस नॉन Chordata के बीच में डिफरेंसेस दिए हुए हैं कि Chordata नॉन Chordata से किस तरीके से डिफरेंट है, किस तरीके से अलग है, किस तरीके से भिन्न है। ऐसी क्या-क्या विशेषताएं होती है जो Chordata में होती है बट एब्सेंट होती है किसमें, नॉन Chordata में। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं अब हम रज्जु की यानी कि Chordata और अरज्जु की मींस नॉन Chordata. तो देखिए बात करते हुए चलते हैं हम नेक्स्ट इसमें। तो सबसे पहले इनमें क्या होती है, पृष्ठ रज्जु उपस्थित। तो पृष्ठ रज्जु को क्या बोला जाता है, नोटोकॉर्ड। क्या होती है इनके अंदर, मैं इंग्लिश में भी लिख रही हूँ ताकि आप इंग्लिश में भी इन टर्म्स को समझ पाए। नोटोकॉर्ड प्रेजेंट, फाइन। जबकि यहाँ पे नोटोकॉर्ड कैसी होती है, पृष्ठ रज्जु, यहाँ पर होती है नोटोकॉर्ड एब्सेंट। यहाँ पे नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है बट वहां पे नोटोकॉर्ड एब्सेंट है। अगर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होगी तो we are called as the chordate means रज्जु की। जब लेकिन पृष्ठ रज्जु अनुपस्थित है, नोटोकॉर्ड नहीं पाई जा रही है, तो बेसिक सी बात है हम उसको क्या बोल देंगे, अरज्जु की, भाई नॉट कॉर्डेट, नॉन कॉर्डेट्स हो गए। नेक्स्ट देखिए केंद्रीय तंत्रिका तंत्र मीनिंग सीएनएस, क्या बोलते हैं इसको हम, इसको बोला जाता है सीएनएस, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। बात समझ में आ रही है, क्या बोला जा रहा है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। कैसा होता है इनमें, पृष्ठीय होता है। पृष्ठीय का मीनिंग क्या होता है, डॉर्सल। क्या बोला जाता है पृष्ठीय को, डॉर्सल। खोखला का मीनिंग क्या होता है, हॉलो। ठीक है, तो इनमें जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है वो कैसा होता है, डॉर्सल होता है और हॉलो होता है, मींस खोखला होता है, तथा कैसा होता है, सिंगल, एकल होता है। बट यहाँ पे अरज्जुकी के अंदर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे सीएनएस कैसा होता है, अधर तल। अधर का मीनिंग क्या होता है, वेंट्रल। अधर का मीनिंग क्या होता है, वेंट्रल होता है, कॉमा ठोस का मीनिंग क्या होगा, सॉलिड। कैसा होगा, ठोस का मीनिंग होगा यहाँ पर सॉलिड होगा। साथ में यहाँ पर कैसा होता है, डबल। कैसा होगा यहाँ पर, डबल। बट यहाँ पर कैसा होगा, सिंगल। फाइन, तो यहाँ पर सीएनएस कैसा होगा, डॉर्सल होगा, हॉलो होगा और कैसा होगा, एकल को क्या बोला जाता है, एकल को बोला जाता है सिंगल। समझ में आ रही है आप लोगों को बात? मैं इंग्लिश में भी बताते जा रही हूँ ताकि अगर जिन लोगों, जिन बच्चों को अ, हिंदी, अ, हिंदी में कुछ कुछ टर्म्स होती है कि हिंदी मीडियम बच्चे भी इंग्लिश में ही याद कर लेते हैं, तो आपको आसानी से इन चीज़ों को याद आप रख पाएँ। नेक्स्ट देखिए, ग्रसनी में क्लोम छिद्र पाए जाते हैं। तो ग्लि-, ग्रसनी का मीनिंग क्या होता है यहाँ पे देखिए, यहाँ पर ग्रसनी का मीनिंग होता है यहाँ पर फेरिंग्स, फेरिंग्स, फेरिंग्स। तो फेरिंग्स में क्या होते हैं? गिल स्लिट्स। क्लोम छिद्र का मीनिंग क्या होता है? गिल स्लिट्स। गिल स्लिट्स इनमें कैसे होते हैं? प्रेजेंट होते हैं। बट यहाँ पे गिल स्लिट्स कैसे होते हैं? यहाँ पे गिल स्लिट्स एब्सेंट होते हैं। नेक्स्ट देखिए, हृदय अधर भाग में, हृदय अधर भाग में होता है मींस वेंट्रल साइड में। हार्ट कैसा होता है इनका? वेंट्रल हार्ट। हार्ट कैसा होगा इनका? वेंट्रल हार्ट इनमें प्रेजेंट होता है। यहाँ पर क्या होता है? अगर उपस्थित है, अगर प्रेजेंट है तो कौन से भाग में होगा? पृष्ठ भाग में। मींस हार्ट कैसा होगा इनका? डॉर्सल। हार्ट कैसा होगा इनका? डॉर्सल। समझ में आ गई बात? हार्ट होगा इनका डॉर्सल। नेक्स्ट देखिए, एक गुदा पश्च पुच्छ उपस्थित होती है। मीनिंग क्या होता है यहाँ पर? पोस्ट एनाल टेल। इसका मीनिंग लिख दे रहे हैं हम यहाँ पे, post anal tail, post anal tail present होती है। बट यहाँ पे पोस्ट एनल टेल कैसी होती है? एब्सेंट होती है। तो I hope बच्चों आपको ये डिफरेंसेस समझ में आ गए होंगे। क्या बताया हमने आपको? हमने आपको डिफरेंसेस बताए हैं between the non chordates and chordates. Non chordate को बोलते हैं हम अरज्जु की। अ का मीनिंग क्या होता है? एब्सेंट, नहीं है, नॉन। बट रज्जु की मीन्स Chordata जिनमें कि, अ, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। तो नाम से ही पता चल रहा है Chordata जिनमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है और जिनमें नोटोकॉर्ड एब्सेंट है। और रज्जु की Chordata मीनिंग जिसमें कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम कैसा होता है? डॉर्सल होता है, पृष्ठीय होता है, खोखला मीनिंग हॉलो होता है एंड एकल यानी कि सिंगल होता है। बट अरज्जु की में जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र होता है वो कैसा होता है बच्चों? अधर तल पर, अधर मीनिंग वेंट्रल साइड पे सॉलिड होता है और एक सॉरी डबल होता है, दोहरा होता है। कल की क्लास नेक्स्ट, इससे जो पहले वाली क्लास थी उसमें मैंने आपको बताया था कि डोर्सल साइड कौन सी होती है और वेंट्रल साइड कौन सी होती है। डोर्सल ये पीछे वाली साइड और वेंट्रल ये आगे वाली side. This is dorsal side and this is ventral side. Next डिफरेंस, जो ग्रसनी होती है यानी कि फेरिंग्स में क्लोम छिद्र पाए जाते हैं, बट यहाँ पे क्लोम छिद्र अनुपस्थित होते हैं। क्लोम छिद्र अगर भूल गए हो तो अब फिर से बता देती हूँ, ये वाले, ये जो दिख रहे हैं आपको, ये कौन से हैं? गिल स्लिट्स। ये जो दिख रहा है this is gill slits. Next देखिए, इनमें जो हृदय होता है कौन से साइड पे होता है? वेंट्रल साइड पे। बच्चों ये जो Chordata है ना, इसको तो आप खुद से भी रिलेट कर सकते हो, बहुत सिंपल से, बहुत सिंपल से डिफरेंसेस है, बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे प्रेशर जो नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है, सीएनएस कौन से साइड पे होता है? Central nervous system dorsal side पे प्रेजेंट होता है। होलो होता है, एकल सिंगल होता है। ग्रसनी क्लोम छिद्र पाए जाते हैं, गिल स्लिट जो कि एक्वेटिक होते हैं। नेक्स्ट, हृदय अधर भाग में हमारे वेंट्रल साइड में है। गुदा पश्चपुच्छ उपस्थित होती है, पोस्ट एनल टेल भी पाई जाती है। ये वाले ज-, ज-, जो जिनमें इनमें पाई जाती है वो इनमें क्या होगी? ऑब्वियस सी बात है, एब्सेंट होगी। नेक्स्ट बात करते हुए आगे चलते हैं हम। नेक्स्ट, संघ Chordata रज्जु की के तीन उपसंघ होते हैं, तीन सब फाइलम होते हैं। कौन कौन से? Urochordata, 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 cephalochordata, cephalochordata and कशेरुकी यानी कि वर्टिब्रेटा। समझ में आ गई बात? तो ये जो Chordata होते हैं, Chordata के भी, ये Chordata जो है ये तो संघ है, है ना, ये तो क्या है, ये संघ है यानी कि फाइलम है। बट इस सब फाइलम के भी तीन भाग होते हैं, तीन सब फाइलम होते हैं, जिसको कि क्या बोला जाता है, जिसको कि बोला जाता है उपसंघ। क्या बोला जाता है जिसको, जिसको बोला जाता है उपसंघ यानी कि सब फाइलम जिसे बोला जाता है। वो सब फाइलम तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? यूरोकॉर्डेटा, जिसको कि ट्यूनिकेटा भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इन पे ट्यूनिसिन की एक परत होती है, वो अभी आके बताऊंगी मैं आपको। नेक्स्ट होते हैं इनमें सिफेलोकॉर्डेटा और थर्ड होते हैं इनमें कशेरुकी यानी कि वर्टिब्रेटा। तो इनमें टोटली तीन प्रकार के संघ इनके अंदर पाए जाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अब हम किसकी, यूरोकॉर्डेटा की। मैंने अभी आपको तीन उपसंघ बताए हैं, कौन-कौन से, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा कशेरुकी। अब इन तीनों के बारे में हम जानते हुए आगे बढ़ेंगे। तो चलो बच्चों, मजा आ रहा है पढ़ने में, मजा आ रहा है? देखो कोई भी ऐसी चीज नहीं बताई जा रही है आपको, मान लीजिए, बिलीव मी, इसको, इस टॉपिक को बच्चों को याद करने में बहुत दिक्कत होती है, बहुत टाइम लगा देंगे मैम भूल जाते हैं हम, हमें याद नहीं रहता, इतने सारे एग्जाम्पल्स हैं, इतनी सारी चीज़ें हैं। बट बिलीव कीजिए कि जो भी चीज़ें आपको जिस तरीके से बताई जा रही है, अगर आप दो से तीन बार उनको रिवाइज करते रहेंगे, जब आप विजुअलाइज करते हैं, चीज़ों को देखते हैं, तो अपने आप ही वो चीज़ें आपको देखते ही याद आ जाती है कि नहीं मैम ने ये वाला एग्जाम्पल उसमें बताया था, इसमें वो वाली चीज़ प्र-, अ, उपस्थित थी या एब्सेंट थी, वॉट एवर जो भी है। तो बार बार में चीज़ों को रिवाइज कीजिए, देखिए लेक्चर को, बार बार में याद हो जाएगा। क्यों याद नहीं होगा, कोई बहुत तो थोड़ी कि याद ही नहीं होगा, है ना। तो आपको बहुत अच्छे तरीके से बच्चों जो भी कंटेंट दिया जा रहा है बहुत अच्छे से पढ़िए, याद कीजिए एंड अपने सब्जेक्ट को स्ट्रांग बनाइए ताकि यहाँ से कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप अटेम्प्ट कर पाएँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम संघ Chordata रज्जु की, जिसमें सबसे पहला क्या है, उपसंघ फाइलम है। फाइलम कौन सा था? फाइलम था Chordata. अब Chordata को भी अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। कौन सा है सबसे पहला? सबसे पहला है यूरोकॉर्डेटा, यानी कि उपसंघ यूरोकॉर्डेटा। ये एनसीईआरटी का है और यहाँ के कुछ डायग्राम्स भी आपके साथ आपके लिए लेकर आए हैं हम। तो देखिए यहाँ पे यूरोकॉर्डेटा में पृष्ठ रज्जु केवल लार्वा की पूंछ में पाई जाती है। नोटोकॉर्ड हमने आपको भी बताया था, नोटोकॉर्ड कौन सी होती है? नोटोकॉर्ड होती है पृष्ठ रज्जु। This is notochord. तो नोटोकॉर्ड इनमें कहाँ पर पाई जाती है? इनमें केवल नोटोकॉर्ड केवल लार्वा अवस्था में, केवल लार्वा की पूंछ में, लार्वा की पूंछ में पाई जाती है। तो इसको याद रखिए कि यूरोकॉर्डेटा जो होते हैं उनमें नोटोकॉर्ड किसमें पाई जाती है? केवल लार्वा की पूंछ में पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, ये सभी प्राणी कैसे होते हैं? ये सभी प्राणी समुद्री होते हैं, समुद्र में पाए जाने वाले होते हैं। इनका शरीर, अब देखिए मैंने अभी आपको बताया था ना कि यूरोकॉर्डेटा को जो है ट्यूनिकेटा बोला जाता है, तो यहीं पे इसका आपको एक्सप्लेनेशन मिल रहा है। क्यों? क्योंकि इनका शरीर, क्योंकि इनका शरीर ट्यूनिसिन के द्वारा बने टेस्ट के द्वारा कवर्ड होता है। आवृत का मीनिंग क्या होता है? आवृत का मीनिंग होता है कवर्ड, ठीक है। तो इनकी बॉडी किससे कवर होती है? ट्यूनिसिन नामक प्रोटीन से कवर होती है। ट्यूनिसिन के द्वारा एक कवरिंग होती है जिसको बोला जाता है टेस्ट, उसके द्वारा कवर्ड होती है, इसीलिए इनको ट्यूनिकेटा भी बोला जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम, ये कैसे होते हैं? उभयलिंगाश्रयी। उभयलिंगाश्रयी का मीनिंग क्या होता है? हर्मेफ्रोडाइट। हर्मेफ्रोडाइट मीनिंग हर्मेफ्रोडाइट। हर्मेफ्रोडाइट का मीनिंग क्या होता है? Both sexes are present in the, दोनों सेक्सेस जो होते हैं नर तथा मादा एक में ही उपस्थित होते हैं। तो क्या बोलेंगे हम इसमें? नर तथा मादा एक में उपस्थित, एक ही में उपस्थित। समझ में आ गई बात? तो यहाँ पर क्या लिखा गया है? उभयालिंगाश्रयी। तो उभयालिंगाश्रयी का मीनिंग क्या है? नर तथा मादा एक में ही उपस्थित होते हैं। उदाहरण देख लीजिए इसका, उदाहरण इंपॉर्टेंट है, एसिडिया, साल्पा और डोलियोलम। यहाँ पे आपको डायग्राम दिए गए हैं, ये आपका एनसीईआरटी का डायग्राम है। ये एसिडिया ऐसा होता है और एक्चुअल में कैसा दिखता है? एक्चुअल में ये, एक्चुअल में जो है ये ऐसा दिखता है, ठीक है। एक्चुअल में कैसा दिखता है? ये है एसिडिया, ये है साल्पा एंड दिस इज डोलियोलम। ये एक्चुअल में इस तरीके से नजर आते हैं। तो देख पा रहे हैं आप, अगर इनको आप देखेंगे तो अपने आप ही इंटरेस्ट क्यों नहीं बढ़ेगा, अपने आप बढ़ जाएगा। क्योंकि जिन चीज़ों को हम नहीं देख सकते तो उन्हें हमें देखना चाहिए। आजकल गूगल पर सब कुछ अवेलेबल है, ह-, हर चीज़ का बेनिफिट, अगर हर चीज़ का बेनिफिट है तो लॉस भी है। अब वो हमारे पे, हम पे डिपेंड करता है कि हम उस चीज़ को किस तरीके से यूज़ करते हैं। आप इतनी सोशल साइट चलाते हैं, हर चीज़ गूगल पे देखते हैं, बट अगर आप जो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं उसको भी तो आप गूगल पे देख सकते हैं, इन डायग्राम्स को क्यों नहीं देख सकते? मेरे हिसाब से अभी तक जो भी बच्चे देख रहे होंगे शायद ही किसी ने देखे होंगे, या फिर पॉसिबल हो भी, हो भी सकता है कि अगर देखे हों तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर नहीं देखा हो तो इसलिए तो हम आपको लेकर आए ताकि आप इन सारे डायग्राम्स को देखेंगे तो अपने आप, अपने आप आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, इंटरेस्ट बढ़ेगा तो चीज़ें अपने आप ही तरीके से सीधे, सीधे तरीके से याद हो जाती है। टिपिकल तभी होती है, डिफिकल्ट तभी होती है जब तक हम उसको बना के रखते हैं, बट कोई चीज़ डिफिकल्ट नहीं है, कोशिश से हर काम पॉसिबल है। तो यहाँ पर देखिए एसिडिया एक्चुअल में ऐसा दिखता है, साल्पा ऐसा नजर आता है, डोल्यूलम ऐसा नजर आता है। ये आपकी एनसीईआरटी का डायग्राम है, एनसीईआरटी सोर्स है इसका। नेक्स्ट बात करते हैं हम यूरोकॉर्डेटा के बाद में, यूरोकॉर्डेटा के बाद में हम बात करते हैं सिफेलोकॉर्डेटा की। तो देखिए सिफेलोकॉर्डेटा में पृष्ठरज्जु सिर से पूंछ तक फैली होती है। यहाँ पर तो क्या था, पृष्ठरज्जु केवल लार्वा अवस्था में थी, बट यहाँ पर देखिए यहाँ पर पृष्ठरज्जु कैसे प्रेजेंट है। यहाँ पर पृष्ठरज्जु यानी कि नोटोकॉर्ड सिर से पूंछ तक फैली हुई होती है, जो जीवन के अंत तक बनी रहती है। डिफरेंस समझ में आया? वहां पे यूरोकॉर्डेटा में नोटोकॉर्ड जो थी केवल कहाँ पे प्रेजेंट थी, केवल वो प्रेजेंट थी कहाँ तक, वो प्रेजेंट थी ओनली लार्वा अवस्था तक। बट यहाँ पर सिर से पूंछ तक फैली हुई है और पूरी लाइफ में प्रेजेंट है, होल लाइफ में present in the complete life of the cycle, जीवन के अंत तक बनी रहती है। किसमें, सिफेलोकॉर्डेटा में। नेक्स्ट देखिए मछली के समान शरीर देख रहे हैं आप यहाँ पे, ये देख रहे हैं आप डायग्राम कैसा दिख रहा है? दूर से अगर देखोगे तो अरे अंदर मछली है, है ना, मछली के समान दिख रहा है, मछली के समान दिख रहा है इनका शरीर। तो मछली के समान होता है इनका शरीर। तथा कैसे होते हैं ये? ये होते हैं समुद्री। नेक्स्ट देखिए, नर तथा मादा अलग अलग, दोनों सेक्सेस जो होते हैं इनके अंदर अलग अलग होते हैं, मेल अलग होंगे और फीमेल अलग होंगे। तो यहीं पे हमने डिफरेंस कर लिया। वहां पे क्या थे यूरोकॉर्डेटा में, दोनों एक में ही प्रेजेंट थे। मीनिंग क्या है? उभयलिंगाश्रयी। इंग्लिश में क्या बोलेंगे हम? हर्मेफ्रोडाइट। अलग अलग प्रेजेंट नहीं है भाई, एक में ही प्रेजेंट है इसलिए बोल दिया। बट सिफेलोकॉर्डेटा क्या है? जिनमें कि नर तथा मादा दोनों अलग अलग उपस्थित हैं। नेक्स्ट देखिए, नर तथा मादा अलग। उदाहरण पे आज अब, अब हम आ जाते हैं तो एग्जाम्पल देखिए इनमें, एग्जाम्पल क्या आएगा इनमें? ब्रैंकियोस्टोमा, एम्फिऑक्सिस और लेंसिलेट। ये जो डायग्राम दिया हुआ है किसका डायग्राम है? ये डायग्राम है एम्फिऑक्सिस का, ठीक है, एम्फिऑक्सिस। ये देखिए, ये नोटोकॉर्ड है, ये नजर आ रही है आपको, ये नोटोकॉर्ड है, ये नीचे वाली नोटोकॉर्ड, ये नर्व कॉर्ड, ये इंटेस्टाइन है, फिन रेज है। इतना याद नहीं करना है आपको ऑल्दो, बट विजुअलाइज करने के लिए, देखने के लिए कि मछली के समान कैसा दिखता है, इसलिए हम इस डायग्राम को लेकर आए हैं। ये एनस है, ये कॉर्डल फिन्स हैं, गोनेट्स हैं, लिवर यानी कि यकृत है, ये गिल स्लिट्स है, मैंने आपको जब भी बताए थे, ये एंडोस्टाइल होता है बैलेंसिंग के लिए। ये एक्चुअल में इस तरीके से नजर आता है। देखिए ये डायग्राम में कुछ डिफरेंस नजर आ रहा है? कुछ डिफरेंस नहीं है ना, सेम टू सेम है, बट ये एक्चुअल में है और ये बनाया हुआ है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम सिफेलोकॉर्डेटा के बाद में यूरो सॉरी वर्टिब्रेटा, कशेरुकी, जिसको कि इंग्लिश में, हिंदी में कशेरुकी हम बोलते हैं इसको हिंदी में, और वर्टिब्रेटा हम बोलते हैं इसको इंग्लिश में। इंपॉर्टेंट है फर्स्ट देखिए, कशेरुक प्राणियों, कशेरुक संघ के प्राणियों में पृष्ठरज्जु भ्रूणीय अवस्था में पाई जाती है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? जो नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है वो भ्रूणीय अवस्था में पाई जाती है। पहला डिफरेंस निकल के आ गया। यूरोकॉर्डेटा में क्या था? यूरोकॉर्डेटा में केवल लार्वा अवस्था में थी, सिफेलोकॉर्डेटा में पूरी लाइफ टाइम थी, और वर्टिब्रेटा में क्या देखा हमने? पृष्ठरज्जु भ्रूणीय अवस्था में यानी कि एम्ब्रियोनिक स्टेज में प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट देखिए, वयस्क अवस्था में पृष्ठरज्जु, वयस्क का मीनिंग क्या होता है? एडल्ट। एडल्ट में अब जो पृष्ठरज्जु होगी यानी कि नोटोकॉर्ड कैसी होगी? अस्थिल। अस्थिल का मीनिंग क्या होता है? बोनी वर्टिब्रल कॉलम तथा उपास्थिल मेरुदंड कार्टिलेजिनस वर्टिब्रल कॉलम में परिवर्तित हो जाती है। जो नोटोकॉर्ड होती है पृष्ठरज्जु अस्थिल अथवा उपास्थिल मेरुदंड, मेरुदंड का मीनिंग क्या होता है? वर्टिब्रल कॉलम में परिवर्तित हो जाती है। एनसीईआरटी की लाइंस है, क्वेश्चंस इनसे आ जाते हैं, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, इंपॉर्टेंट लाइन है ये वाली, तो इसलिए इसको हाईलाइट किया हुआ है।
इसमें बच-, इसमें आपका जो असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन बनते हैं ना, ए आर वाले, स्टेटमेंट वाले, कि पहला सही है, दूसरा सही है, या दोनों सही है, दोनों गलत है, दोनों सही है, आर ए की व्याख्या करता है कि नहीं करता, ये वाले क्वेश्चंस आते हैं आपके, तो इससे क्वेश्चंस वो बन जाते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, कशेरुकी यानी कि वर्टिब्रेट्स, इनकी बात चल रही है अभी। वो रज्जु की तो है, रज्जु की भी है, किंतु सभी रज्जु की, सभी रज्जु की का मीनिंग क्या है, कॉर्डेट्स। वो कशेरुकी यानी कि वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट्स नहीं होते। क्यों, क्यों नहीं होते? क्योंकि मैंने अभी जस्ट आपको बताया, ये जो मैंने अभी आपको डिफरेंस बताए थे इसमें, ये मैंने आपको बताया था कि Chordata का सब फाइलम है कौन सा, कशेरुकी, तो इसीलिए बोला गया है, क्या बोला गया है, इसीलिए, इसीलिए बोला गया है कि जो सभी कशेरुकी हैं वो रज्जु की तो हैं, क्योंकि उसी के तो अब सब फाइलम है, किसके, Chordata के सब फाइलम ही तो हैं जिसमें कि कशेरुकी एक है, इसीलिए जो सभी कशेरुकी वर्टिब्रेट्स वो कॉर्डेट्स तो हैं, लेकिन सभी कॉर्डेट्स को आप कशेरुकी नहीं बोल सकते, सभी कॉर्डेट्स को आप कशेरुकी नहीं बोल सकते, सभी कॉर्डेट्स को आप कशेरुकी नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि इसके अंदर यूरोकॉर्डेटा भी है और सिफेलोकॉर्डेटा भी है। बात समझ में आई क्या बोल रहा है वो? वो बोल रहा है कि जो सभी कशेरुकी हैं वो कॉर्डेट तो हैं, बट जो सभी कॉर्डेट हैं वो कशेरुकी नहीं है। समझ में आ गई बात? अब क्या बोला हमने, कशेरुकी कॉर्डेट्स तो हैं किंतु सभी कॉर्डेट्स कशेरुकी नहीं है। तो उस डायग-, उस चार्ट को, इस लाइन को बहुत अच्छे से कीजिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं अब हम Chordata. नेक्स्ट उस उपसंघ वही कशेरुकी के बारे में ही चल रहा है अभी। रज्जुकी के मुख्य लक्षण के अतिरिक्त कशेरुकी में दो, तीन अथवा चार प्रकारों वाला पेशीय अधर हृदय पाया जाता है। क्या बोला गया है यहाँ पे, दो, तीन अथवा चार प्रकार वाला पेशीय अधर हृदय मीन्स वेंट्रल मस्कुलर हार्ट इनके अंदर प्रेजेंट होता है। एनसीईआरटी की लाइन से डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं इन पर। चार प्रकारों वाला, चार प्रकारों वाला यानी कि, अ, दो प्रकोष्ठ वाला, तीन प्रकोष्ठ वाला, चार प्रकोष्ठ वाला भी इनके अंदर वेंट्रल मस्कुलर हार्ट प्रेजेंट होता है। बात कर लेते हैं हम उत्सर्जन की, तो देखिए वृक्क को क्या बोला जाता है, वृक्क को बोला जाता है किडनी, ठीक है, वृक्क को क्या बोला जाता है, किडनी। और उत्सर्जन का मीनिंग क्या होता है, उत्सर्जन का मीनिंग होता है एक्सक्रीशन। क्या बोलता है, होता है उत्सर्जन का मीनिंग एक्सक्रीशन।
समझ में आ गई बात? किडनी, तो किडनी किसमें हेल्प करती है? जल संतुलन, वाटर के बैलेंस में मदद करती है। किसमें मदद करती है? जल के संतुलन में। कौन मदद करती है? किडनी। फाइन। तथा पख यानी कि फिन या लिम्स के रूप में दो जोड़ी युग्मित उपांग, टू पेयर ऑफ अपेंडेजेस इनके अंदर पाए जाते हैं। तो बात समझ में आ गई होगी आपको। वृक्क उत्सर्जन तथा जल संतुलन का कार्य करते हैं तथा पख, पख को क्या बोला जाता है? फिन या पाद यानी कि लिम्स के रूप में दो जोड़ी युग्मित उपांग, दो जोड़ी युग्मित उपांग, टू पेयर ऑफ अपेंडेजेस इनके अंदर पाए जाते हैं। तो ये बात कर ली हमने वर्टिब्रेट्स की। नेक्स्ट देखिए, अब हम बात करते हैं, अभी तक हमने जो है कशेरुकी के बारे में नॉर्मल बेसिक्स चीजें देखी थी जो कि बेसिक बेसिक्स थी। फाइन। अब इसके बारे में हम थोड़ा सा पीसीस के बारे में आगे बात करने वाले हैं। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि hemichordata के बाद में हम Chordata पे जैसे ही स्विच करेंगे तो आज के लेक्चर में हम ओनली पीसीस तक डिस्कस करने वाले हैं, बिकॉज Chordata एक बहुत बड़ा फाइलम है। एक ही लेक्चर में अगर हम आपको सारी चीज़ें बता देंगे तो आप सारी चीज़ों को याद नहीं रख पाएंगे, इसलिए थोड़े थोड़े तरीके से आपको सारी चीज़ें बताई जा रही है। तो जो नेक्स्ट लेक्चर होने वाला है आपका, नेक्स्ट लेक्चर में आज हमने पीसीएस तक देख लिया, नेक्स्ट लेक्चर में हम एम्फीबिया, रेप्टिलिया और एव्स एंड मैमल्स पे डिस्कशन करेंगे। समझ में आ गई बात? तो अब हम स्टार्ट करते हैं मेनली डिटेल में कशेरुकी यानी कि वर्टिब्रेटा के पीसीस के बारे में। तो यहाँ पर डायग्राम देखिए, ये सारे जो आपको डायग्राम्स दिख रहे हैं, ये लैम्प्रे है, ये फिश है, पीसीज है, ये ऑर्थोपोडा, एम्फीबिया में था, सॉरी ऑर्थोपोडा बाय मिस्टेक निकल गया मुझसे। ये एम्फीबिया, ये बर्ड्स हैं, ये टाइगर है, फाइन, पैंथर, तेंदुआ बोलते हैं हिंदी में इसको। तो ये सारे किसके अंदर आते हैं बच्चों? ये सारे आते हैं वर्टिब्रेटा यानी कि कशेरुकियों के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब हम। फाइन, कशेरुकी वर्टिब्रेटा, तो उपसंघ वर्टिब्रेटा को पुनः उपवर्ग, दोबारा से किसमें बांट दिया इसको? उपवर्ग क्लासेस में बांट दिया गया है, विभाजित किया जाता है। ये एनसीईआरटी से लिया गया है ये, फाइन, एनसीईआरटी का ही है ये। तो वर्टिब्रेटा को किसमें बांट दिया? डिविजन्स में। डिवीजन में कौन सा है सबसे पहले? एगेनेथोस्टोमेटा और नेथोस्टोमेटा। एगेनेथा, एगेनेथा एंड गिनेथोस्टोमेटा।
गिनेथोस्टोमेटा। डिफरेंस क्या है? ए का मीनिंग क्या होता है? ए का मीनिंग होता है एब्सेंट। तो बच्चों एगेनेथा के अंदर जबड़े यानी कि किसका अभाव होता है? जॉज का, जॉज आर एब्सेंट। तो इनमें क्या होते हैं? जॉज, इनके अंदर जॉज एब्सेंट होते हैं। जॉज का मीनिंग तो समझते हो ना, जबड़े। तो जबड़े जो होते हैं इनके अंदर एब्सेंट होते हैं। समझ में आ गई बात? तो इनके अंदर जो, इनके अंदर जो जॉज होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। नेक्स्ट देखिए नेथोस्टोमेटा यानी कि जिनके अंदर जबड़े पाए जाते हैं, यानी कि गिनेथोस्टोमेटा। नेक्स्ट देखिए इसमें अब जो एगेनेथोस्टोमेटा है जिनमें कि जबड़ों का अभाव है, यानी कि जॉज जिनके अंदर प्रेजेंट है। वेट अ सेकेंड, फाइन। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर जो है एगेनेथोस्टोमेटा, तो एगेनेथोस्टोमेटा में जॉज एब्सेंट होते हैं, जिनमें एक वर्ग आती है, एक क्लास आती है, कौन सी क्लास आती है इनमें? साइक्लोस्टोमेटा। साइक्लोस्टोमेटा किसकी क्लास है? एगेनेथोस्टोमेटा की, जिनके अंदर जॉज जबड़े एब्सेंट होते हैं। नेक्स्ट देखिए नेथोस्टोमेटा, नेथोस्टोमेटा में जिनमें कि जबड़े उपस्थित होते हैं, दो आते हैं इनमें, कौन कौन से? Pisces और टेट्रापोडा, चतुष्पाद, जिनमें कि पाद यानी कि लिम्स प्रेजेंट होते हैं। Pisces पख यानी कि फिन्स प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर, जिसके अंदर बेसिकली क्या आएंगी? मछलियां आएंगी, फिशेज आएंगी, जिनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो आज हमारा टारगेट क्या है? कॉन्ड्रिक्थीज ऑस्ट्रिक्थीज के बारे में पढ़ना। बाकी जो एम्फीबिया टू मेमेलिया है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर देंगे। उसके बाद में ये जो हमारा टॉपिक है Animal Kingdom वो फिनिश हो जाएगा। तो देखते हैं हम Pisces. Pisces में क्या आएंगे? जिनमें कि पख प्रेजेंट होते हैं, फिन्स प्रेजेंट होते हैं। वर्ग इसमें क्या है? क्लास कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्ट्रिक्थीज। टेट्रापोडा, टेट्रापोडा का मीनिंग क्या होता है? टेट्रापोडा का मीनिंग होता है जिनमें कि क्या है? टू पेयर ऑफ लिम्स, चार टोटल, दो ऊपर के और दो नीचे के। हम जैसे कि हम है, हमारे में दो हाथ हैं, दो पैर हैं, तो टोटल कितने हो गए? चार हो गए। तो ये जो चारों हैं वो कैसे होते हैं? टेट्रापोडा, जिनमें कि लिम्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं इनमें? इनमें प्रेजेंट होते हैं लिम्स, लिम्स प्रेजेंट।
समझ में आ गई बात? तो क्या बताया इस टेबल के जरिए हमने, वर्टिब्रेटा दो होते हैं, वर्टिब्रेटा जो है इनके दो डिविजन्स में डिवाइडेड होते हैं, एगेनेथा एंड गिनेथोस्टोमेटा। एगेनेथा में जॉज यानी कि जबड़े एब्सेंट होते हैं, जबकि जो गिनेथोस्टोमेटा होते हैं उनमें जॉज प्रेजेंट होते हैं। जो एगेनेथा होते हैं उसको फिर क्लास में डिवाइड किया गया है, दैट इज साइक्लोस्टोमेटा, जिनमें कि जबड़ों का अभाव है। बात करते हैं नेथोस्टोमेटा की, जिनमें कि जॉज प्रेजेंट होते हैं, जबड़े उपस्थित होते हैं, उनमें Pisces उपस्थित, अ, पक Pisces आती है एंड टेट्रापोडा आते हैं। Pisces में क्या आएंगी? बेसिकली सारी मछलियां आएंगी जिनमें कि पक उपस्थित होते हैं। वर्ग कौन सा है? Chondrichthyes and Osteichthyes. Tetrapoda next lecture में कवर करेंगे हम। Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia, ये सभी इसके अंदर आते हैं। तो चलिए मैमिलिया को स्तनी वर्ग बोला जाता है। नेक्स्ट लेक्चर, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ हम मूव करते हैं। तो देखिए बात करते हैं हम सबसे पहले साइक्लोस्टोमेटा की। तो जो साइक्लोस्टोमेटा है इनके, इनका जो शरीर होता है, देखिए इसमें साइक्लोस्टोमेटा वर्ग के सभी प्राणी कुछ मछलियों के बाह्य परजीवी होते हैं। कैसे होते हैं ये? एक्टोपैरासाइट। कैसे होते हैं ये? एक्टोपैरासाइट। बाह्य परजीवी का मीनिंग क्या होता है? एक्टोपैरासाइट। एक्टोपैरासाइट ये होते हैं। नेक्स्ट देखिए इनका शरीर कैसा होता है? इनका शरीर लंबा। डायग्राम में देख रहे हैं आप, ये तो एनसीईआरटी का डायग्राम है और ये हमने आपको विजुअलाइज कराने के लिए डायग्राम लिया है। देख रहे हो, बिल्कुल सेम सेम दिख रहे हैं, बिल्कुल सेम सेम दिख रहे हैं। ये पेट्रोमाइजोन है, पेट्रोमाइजोन लेम्प्रे का डायग्राम है ये, ये इसका फोटो है, डायग्राम का फोटो है इसका ये, ठीक है। तो जब शरीर लंबा है, श्वसन के लिए इनमें, श्वसन के लिए इनमें 6 से 15 जोड़ी क्लोम छिद्र यानी कि गिल स्लिट्स पाए जाते हैं। क्या होते हैं इनमें? 6 से 15 जोड़ी गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट साइक्लोस्टोम में बिना जबड़ों का चूषक, इंपॉर्टेंट है ये, बिना जबड़ों का चूषक तथा वृत्ताकार मुख होता है। मीनिंग क्या है इसका? चूषक का मीनिंग क्या होता है? सक्कर, सक्कर एंड वृत्ताकार मुख, मीनिंग सर्क्यूलर माउथ। तो क्या होता है इनमें? सर्क्यूलर माउथ इनके अंदर पाया जाता है। डायग्राम में दिख रहा है आपको, ज-, इनका जो, अ, फोटो दिख रहा है आपको कैसा है? सर्क्यूलर है, देखो। और इनमें क्या है? जबड़े अनुपस्थित है, जबड़े नहीं है इनके पास में, जॉज एब्सेंट है, इसलिए तो साइक्लोस्टोमेटा में इनको रखा गया है। साइक्लोस्टोमेटा का मीनिंग क्या है? सर्क्यूलर माउथ, सर्क्यूलर माउथ यानी कि वृत्ताकार मुख, और क्या है? चूषक, बिना जबड़ों का सकर, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, इनके शरीर में शल्क तथा युग्मित पंखों का अभाव होता है। शल्क होते हैं तथा युग्मित पंखों पंखों का अभाव होता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। नेक्स्ट देखिए, कपाल एवं मेरुदंड कैसा होता है इनका? उपास्थिल, मीनिंग कार्टिलेजिनस होता है। कपाल तथा मेरुदंड उपास्थिल होता है। ये डायग्राम आप देख सकते हैं, पेट्रोमाइजोन का है, जबड़ा रहित, जबड़ा रहित कशेरुकी। नेक्स्ट बात करते हैं अब हम, देखिए नेक्स्ट है परिसंचरण तंत्र बंद प्रकार का। कैसा होता है इनके अंदर परिसंचरण तंत्र? बंद होता है। साइक्लोस्टोम, ये भी आपको जो है डायग्राम दिया हुआ है, पेट्रोमाइजोन ये मिक्सिन का है, ठीक है, ये मिक्सिन का है, ये तो पेट्रोमाइजोन है और ये जो है ये मिक्सिन का डायग्राम है। तो इनमें परिसंचरण तंत्र कैसा, कैसा होता है? बंद प्रकार का, उफो, क्लोज होता है। साइक्लोस्टोम समुद्री होते हैं, कैसे होते हैं ये? ये होते हैं समुद्री, बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र, समुद्री होते हैं ये, किंतु जनन के लिए अलवण जल में प्रवास करते हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस लाइन को। क्या ध्यान रखेंगे इस लाइन में आप? वैसे तो कैसे होते हैं ये? समुद्री होते हैं, बट जब इनको जनन करना होता है, मीनिंग कि रिप्रोडक्शन के लिए, ये कहाँ पे माइग्रेट कर जाते हैं? अलवण जल में, यानी कि फ्रेश वाटर में ये माइग्रेट कर जाते हैं। प्रवास का मीनिंग होता है migration, migrate, migrate in fresh water, migrate in fresh water. ताजे पानी में, अलवण जल में ये माइग्रेट कर जाते हैं। जनन के कुछ दिन बाद ये मर जाते हैं। इनके लार्वा कायांतरण के बाद मेटामॉर्फोसिस समुद्र में लौट आते हैं। वही सेम चीज है यहाँ पर, कायांतरण के बाद इनके लार्वा जो है समुद्र में लौट आते हैं। जनन के लिए ही सिर्फ ये किसमें माइग्रेट करते हैं? अलवण जल में माइग्रेट कर जाते हैं। उदाहरण क्या है इनका? उदाहरण है इनके पास में इनका पेट्रोमाइजोन, लैम्प्रे तथा मिग्जीन। मैगजीन को क्या बोला जाता है? हैगफिश। और पेट्रोमाइजोन का तो हमने डायग्राम आपको बता ही दिया, ये वाला है। और ये जो आपको डायग्राम दिया हुआ है ये किसका डायग्राम है? This diagram is for Myxine, ये मिग्जीन है, दिख रही है? सर्कुलर माउथ है, देखो सर्कुलर माउथ है इनका, और इनके, इनके पास में टीथ नहीं है, जॉज एब्सेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं अब हम सुपर क्लास स्पीसीज, पख या फिन उपस्थित होते हैं जिनके अंदर, तो कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्ट्रिक्थीज। कॉन्ड्रिक्थीज उपास्थिल मछलियां होती है, मीनिंग कार्टिलेजिनस फिशेस, कार्टिलेजिनस फिशेस। और ये कैसी होती है? अस्थिल का मीनिंग क्या होता है? बोनी, बोनी फिशेस। ठीक है, कैसी फिशेस होती हैं ये? बोनी फिशेस होती हैं ये। तो सुपर क्लास Pisces की तरफ हम मूव कर रहे हैं अब हम। कॉन्ड्रिक्थीज एंड ऑस्ट्रिक्थीज। ऑस्ट्रिक्थीज होती है कार्टिलेजिनस फिशेस और ऑस्ट्रिक्थीज होती है बोनी फिशेस। चलिए तो अब हम आपकी एनसीईआरटी ने में पैराग्राफ फॉर्म में दिया हुआ है ऑस्ट्रिक, अ, जो है, अ, कॉन्ड्रिक्थीज को और ऑस्ट्रिक्थीज को, बट हम यहाँ पे टे-, अ, डिफरेंसेस फॉर्म में पढ़ रहे हैं ताकि आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से लर्न कर पाएँ और, अ, डायग्राम, अ, आपको जो है पूरा जो पैराग्राफ है उसको आप, उसको आप जल्दी से यहाँ पर कवर कर लें, तो जल्दी से आप समझ में आ जाएगा आपको। तो चलिए कॉन्ड्रिक्थीज में सबसे पहले आता है धारा रेखीय शरीर। कैसा होता है इनका? धारा रेखीय शरीर के समुद्री प्राणी होते हैं। धारा रेखीय का मीनिंग क्या होता है? Streamlined body, streamlined body. Streamlined body का मतलब क्या होता है? मेनली फिशेस को देखोगे तो बिल्कुल बीच में एक लाइन होती है जो कि इनके बियॉन्ड से बिल्कुल इक्वल पार्ट्स में डिवाइडेड आप कह सकते हैं इसको। तो ये क्या होती है? स्ट्रीमलाइन, धारा रेखीय शरीर के ये समुद्री प्राणी होते हैं। नेक्स्ट देखिए ऑस्ट्रिक्थीज। तो ऑस्ट्रिक्थीज में शरीर धारा रेखित ही होता है और मछलियां कैसी होती है? लवणीय तथा अलवणीय दोनों जल में पाई जाती है, दोनों प्रकार के जल में पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए इनका अंतःकंकाल कैसा होता है? अभी जस्ट बताया आपको उपास्थिल। मीनिंग क्या है उपास्थिल का? कार्टिलेजिनस। इनका अंतःकंकाल कैसा होता है? अस्थिल। अस्थिल का मीनिंग क्या होता है? बोनी। क्या होता है अस्थिल का मीनिंग? बोनी। यहाँ पे लिख देते हैं हम और बोनी, बोन से मिलकर बना हुआ कहने का मतलब। और यहाँ पर कार्टिलेज, कार्टिलेज से मिलकर बना हुआ, कार्टिलेज से मिलकर बना होता है। नेक्स्ट देखिए अधर मुख, माउथ कहाँ पर होता है? अधर तल पर स्थित होता है। और पृष्ठरज्जु नोटोकॉर्ड चिरस्थायी होती है। चिरस्थायी का मीनिंग क्या होता है? पूरी लाइफ में, पूरी लाइफ में प्रेजेंट होती है। चिरस्थायी का मीनिंग पूरी लाइफ में प्रेजेंट होती है। ऑस्ट्रिक्थीज में देख लीजिए मुख कहाँ पर होता है? अग्र सिरे के अंत में होता है। क्लियर है इतना? नेक्स्ट देखिए और कॉन्ट्रिक्थीज में क्लोम छिद्र अलग-अलग होते हैं। गिल स्लिट्स जो होते हैं इनमें कैसे होते हैं? अलग-अलग होते हैं। क्लोम छिद्र कैसे हैं इनमें? अलग-अलग है। और प्रच्छद यानी कि ऑपरक्यूलम से ढके हुए नहीं होते। ऑपरक्यूलम का मीनिंग यह है जो उनके गिल स्लिट्स होते हैं उन पे कवरिंग होती है जिसको बोला जाता है ओपरक्यूलम। मैं आपको बता देती हूँ, देखिए ये जो मैंने आपको बताया था यहाँ पे गिल स्लिट्स, ये इनके जो गिल स्लिट्स होते हैं उन पे कवरिंग होती है, उसी कवरिंग को बोला जाता है ओपरक्यूलम। फाइन, तो ये जो गिल स्लिट्स दिख रहे हैं आपको, गिल स्लिट्स ये है, यहाँ पे मैंने जो आपको बताया था ये क्लोम छिद्र, ये गिल स्लिट्स, तो इन पे कवरिंग होती है, इन पर एक कवरिंग होती है जिसको बोला जाता है ओपरक्यूलम। क्लियर है? तो देखिए इसमें ओपरक्यूलम से ढके हुए कवर नहीं होते हैं, बट ऑस्ट्रिक्थीज में क्या होते हैं? ऑस्ट्रिक्थीज में चार जोड़ी क्लोम छिद्र होते हैं और दोनों ओर, दोनों ओर जो है, दोनों ओर ओपरक्यूलम यानी कि प्रच्छद से ढके हुए रहते हैं। नेक्स्ट देखिए इनमें फर्टिलाइजेशन जो होता है आंतरिक होता है। आंतरिक का मीनिंग क्या होता है? इंटरनल फर्टिलाइजेशन। आंतरिक का मीनिंग होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन। कैसा होता है इनमें? इंटरनल फर्टिलाइजेशन। जबकि इनमें कैसा होता है? इनमें होता है बाह्य। बाह्य का मीनिंग क्या होता है? एक्सटर्नल। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। पहले मैं आपको हाईलाइट कर देती हूँ क्या है। आंतरिक निषेचन होगा, अधिकांश कैसे होते हैं ये? जरायुज। और ये कैसे होते हैं? अंडज होते हैं। मीनिंग अभी बताऊंगी। निषेचन कैसा होता है इनमें? इनमें निषेचन होता है बाह्य प्रकार का, एक्सटर्नल। और परिवर्धन कैसा होता है इनके अंदर? प्रत्यक्ष होता है। क्लियर है इतना? क्या बताया अभी हमने आपको? आपको बताया हमने कि निषेचन आंतरिक होगा सबसे पहले तो इंटरनल। अधिकांश कैसे होते हैं? जरायुज। जरायुज का मीनिंग क्या होता है? Viviparous. Viviparous directly young ones को बर्थ देने वाले, यंग वंस को जो है डायरेक्टली जन्म जो देते हैं उनको बोला जाता है, उनको बोला जाता है जरायु यानी कि विविपेरस। अंडज का मीनिंग क्या है? जो कि पहले अंडे को जन्म देते हैं उसके बाद में फिर जो है वयस्क बनता है, तो इसका मीनिंग होता है अंडज का ओविपेरस।
ओविपेरस। निषेचन हो गया यहाँ पे। बाह्य एक्सटर्नल परिवर्धन कैसा होगा इनमें? प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष परिवर्धन मीनिंग डायरेक्ट डेवलपमेंट। क्लियर है इतना? नेक्स्ट देखिए इसमें त्वचा दृढ़ एवं सूक्ष्म पट्टाभ शल्कयुक्त होती है। पट्टाभ दांत एवं पट्टाभ शल्क के रूप में रूपांतरित और पीछे की ओर मुड़े दंत होते हैं। और जबड़े कैसे होते हैं इनके? बहुत शक्तिशाली, इनके जबड़े कैसे होते हैं? बहुत पावरफुल होते हैं, ठीक है, शक्तिशाली होते हैं। यानी कि कैसे होते हैं? शल्कयुक्त का मतलब होता है स्केल्स, ठीक है, पट्टा प्लेकॉइड स्केल्स इनमें पाए जाते हैं। इस शल्क का मीनिंग क्या होता है? स्केल्स। आपको पता है ना कि जैसे कि जो फिशेस होती हैं, फिशेस पे इस तरीके से, जैसे कि मान लीजिए मैंने कोई फिश बनाई है, ठीक है, ये कोई फिश है, ठीक है, अब यहाँ पर इस तरीके से कई त-, अपने फिशेस अगर देखी है तो इनमें कई तरीके से जो है स्केल्स, इनके शल्क पाए जाते हैं, उसी को ही बोला जाता है स्केल्स, शल्क युक्त, ठीक है। तो इनमें कैसे होते हैं? पट्टाभ शल्क युक्त होते हैं, सूक्ष्म होते हैं, स्ट्रॉन्ग टीथ इनमें पाए जाते हैं। इनमें देखो, इनमें कौन से होते हैं? इनमें जो होती है त्वचा कैसी होती है? साइक्लॉइड टीनॉइड शल्क से ढकी हुई होती है। तो शल्क का मीनिंग क्या है? हाई क्लास में जब आएंगे तब आप स्केल्स के जो है टाइप्स के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, बट अभी आपको सिर्फ इतना सा याद रखना है। तो इनमें कैसे होते हैं? इनमें तो होते हैं प्लेकॉइड, पट्टाभ शल्कयुक्त, placoid, placoid, placoid scales. But इनमें कैसे होते हैं? साइक्लॉइड और टीनॉइड। कैसे होते हैं इनमें? साइक्लॉइड और टीनॉइड, टीनॉइड स्केल्स इनमें पाए जाते हैं। समझ में आ गई बात? तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, हम नेक्स्ट डिफरेंसेस की तरफ मूव कर रहे हैं। कॉन्ड्रिक्थीज में वायु कोशों की अनुपस्थिति के कारण ये डूबने से बचने के लिए लगातार तैरते रहते हैं। वायु कोश क्या तो होते हैं इनमें? अनुपस्थित होते हैं, जबकि इनमें वायु कोश कैसे होते हैं? उपस्थित होते हैं तथा किसमें मदद करते हैं? उत्प्लावन। देखिए वायु कोश क्या है? वायु कोश का मीनिंग क्या होता है? एयर ब्लैडर। तो इनमें जो एयर ब्लैडर्स होते हैं वो मेनली कैसे होते हैं? अनुपस्थित होते हैं, एब्सेंट होते हैं। बट इनमें जो एयर ब्लैडर्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। उत्प्लावन का मीनिंग क्या है? बियॉन्सी।
बियॉन्सी, बियॉन्सी का मीनिंग है बैलेंस करने में ये मदद करते हैं, वायु कोश उनमें उपस्थित होते हैं, बट यहाँ पर एब्सेंट है, इसलिए डूबने से बचने के लिए लगातार तैरते रहते हैं। हृदय कैसा होता है इनमें? हृदय होता है इनमें दो प्रकोष्ठ वाला, टू चैम्बर्ड हार्ट, जिसमें कि एक होता है आलिंद और एक होता है निलय। मीनिंग क्या है यहाँ पर? आलिंद का मीनिंग है ऑरिकल और यहाँ पर क्या होता है, निलय का मीनिंग है वेंट्रिकल। क्लियर है इतना? यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वही दो प्रकोष्ठ वाला हृदय, एक आलिंद और एक निलय है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर कुछ में विद्युत अंग होते हैं। विद्युत अंग यानी कि इलेक्ट्रिकल ऑर्गन्स किसमें पाए जाते हैं? पाए जाते हैं वो टॉर्पिडो में, तथा कुछ में क्या होते हैं, विषदंश, पॉइजन पाया जाता है। किसमें? ट्राइगॉन में। बट यहाँ पर कोई विशेष अंग नहीं होता है, तो ये याद रखिएगा आप। यहाँ पर कुछ में विद्युत अंग होते हैं, एग्जाम्पल टॉर्पिडो, इलेक्ट्रिकल रे जिसको बोला जाता है, और कुछ में पॉइजन ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है जिसका एग्जाम्पल है ट्राइगॉन। इनमें कोई होते ही नहीं है। नेक्स्ट देखिए, ये असमतापी, असमतापी का मीनिंग क्या होता है? पोइकिलोथर्मिक। ये भी पोइकिलोथर्मिक होते हैं और ये भी पोइकिलोथर्मिक होते हैं। मीनिंग असमतापी क्या मतलब है? जो कि अपने शरीर का टेम्परेचर, अपनी बॉडी का टेम्परेचर नियंत्रित नहीं कर पाते हैं, जिनको बोला जाता है पोइकिलोथर्मिक। यानी कि इनका जो बॉडी का टेम्परेचर होता है वो एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है। और होमोथर्मिक का मीनिंग क्या होता है, जिसको कि हम वार्म ब्लडेड बोलते हैं, गर्म रुधिरधारी, जो कि अपनी बॉडी के टेम्परेचर को कांस्टेंट रख पाते हैं, जिसमें कि हम एव्स और मैमल्स पढ़ेंगे आगे। तो ये कैसे होते हैं? मेनली असमतापी, पोइकिलोथर्मिक। नेक्स्ट देखिए, कॉन्ट्रिक्थीज में नर तथा मादा अलग-अलग। नर तथा मादा कैसे होते हैं? इनमें अलग-अलग होते हैं और इसमें भी नर तथा मादा अलग-अलग होते हैं। नेक्स्ट देखिए, कॉन्ट्रिक्थीज में नर में श्रोणी पख में आलिंगक, आलिंगक यानी कि क्लैस्पर होते हैं। मेनली क्लैस्पर क्या करते हैं? फर्टिलाइजेशन में, सॉरी निषेचन में, जी हाँ फर्टिलाइजेशन इंग्लिश में बोलते हैं और निषेचन हम हिंदी में बोलते हैं। तो मेनली फर्टिलाइजेशन में हेल्प करते हैं ये, इनके पास में ये कॉन्ट्रिक्थीज में पाए जाते हैं। तो बात समझ में आ गई आपको? ये एग्जाम्पल्स हैं वर्टिब्रेटा के, अधिवर्ग के, Pisces के। तो देख लीजिए, स्कोलिडॉन कुत्ता मछली, डॉग फिश, ये है प्रिस्टिस आरा मछली। सारे एग्जाम्पल्स आपके एनसीईआरटी के ही हैं। कॉर्केडॉन विशाल सफेद शार्क, ट्राइगॉन का नहीं दिया गया है, और यह है टॉर्पिडो। ठीक है, ये टॉर्पिडो जिसको क्या बोला जाता है? इलेक्ट्रिक रे। दिख रही है यहाँ पर आपको। तो ये स्कोलिडॉन कुत्ता मछली, डॉग फिश बोला जाता है, प्रिस्टिस ये आरा मछली, देखो आरे की तरह दिख रही है सामने से। ये ट्राइगॉन है, सॉरी टॉर्पिडो है इलेक्ट्रिक रे, और ये है कॉर्केरोडॉन और ट्राइगॉन वेल शार्क जिसको बोला जाता है। नेक्स्ट देखिए, ऑस्ट्रिक्थीस, तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ये तो आपके डायग्राम एग्जाम्पल किसके थे, ऑस्ट्रिक्थीस के, ठीक है, भूलिएगा नहीं। ये जो आपको दिए गए हैं ये है कॉन्ड्रिक्थीस के एग्जाम्पल्स। ऑस्ट्रिक्थीस के एग्जाम्पल ये सारे हैं। कौन कौन से इसके उदाहरण देखिए, एनसीईआरटी ने पूरा मेंशन किया गया है, किया हुआ है। मेरा समुद्री, समुद्री का मीनिंग क्या होता है, मेराइन, जो कि मेराइन वाटर में होती है। फ्रेश वाटर में स्वच्छ जलीय, और एक्वेरियम में तो आपको पता है ही सही, जिनको आर्टिफिशियली एक्वेरियम में रखा जाता है। तो समुद्री कौन सी होती है, एक्सोसिटस और हिप्पोकैम्पस, जिसको कि क्या बोला जाता है, समुद्री घोड़ा। नेक्स्ट है स्वच्छ, स्वच्छ जल में कौन सी होती है, अलवणीय, यानी कि फ्रेश वाटर। लेबिया रोहिता, रोहू बोला जाता है, कटला कटला और क्लेरियस मांगुर। एक्वेरियम में कौन सी होती है, बेटा फाइटिंग फिश और पेट्रोप्सन, यानी कि एंगस मछली। तो ये सारी जो एग्जाम्पल्स हैं ये किसके हैं, ऑस्ट्रिक्थीस के। देखिए आप, ये एक्सोसिटस है, ये हिप्पोकैम्पस है, इसका एनसीईआरटी में भी डायग्राम दिया हुआ है। स्वच्छ जल में अलवणीय, यह है लेबियो रोहिता, यह है कटला कटला, यह clarias. This is fighting fish बेटा जिसको बोला जाता है। नेक्स्ट है ये पेट्रोइप्सम एंगस मछली। बात समझ में आ गई सभी को? तो ये आज हमारा यहाँ तक का लेक्चर कवर होता है, जिसमें कि हमने hemichordata से Chordata तक हमने पूरा पोर्शन कवर कर लिया है। Chordata में भी कहाँ तक, Pisces तक। तो Pisces तक हम पूरा डिटेल में आज पढ़ चुके हैं बच्चों एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। साथ में हमने डायग्राम्स देखे बहुत सारे, एनसीईआरटी के डायग्राम हमने देखे, विद हमने एडिशनल डायग्राम भी देखे, ताकि आप सारी चीज़ों को इंटरेस्टिंग वे में देख पाओ। So thank you very much, keep learning, bye bye. आपका होमवर्क यही है कि आपको ब-, दो से तीन बार सारी चीज़ों को रिवाइज करना है। नेक्स्ट लेक्चर में हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, क्लास 11 का chapter number 4 animal kingdom, that is जंतु जगत। So thank you so much everyone, bye bye, keep learning.